पुराने ज़माने में त्वचा और बालों से जुड़ी समस्याएं बहुत कम देखने को मिलती थी। झुर्रियाँ, मुहासे, ओपन पोर्स, यह सब कुछ उन्हें पता भी नहीं होगा। हालांकि समय के साथ साथ यह परेशानियां बढ़ी है। वहीं आज भी कई ऐसी महिलाएं हैं जो अपनी त्वचा का ख्याल इन पुराने तरीके से ही रखना पसंद करती है। उनके अनुसार यह त्वचा को बिना प्रभावित किए फायदा पहुंचाने में मदद करते हैं, जबकि केमिकल युक्त प्रोडक्ट आपकी त्वचा को नुकसान तो पहुंचाते ही है, साथ ही इसमें पैसे भी काफी ज्यादा खर्च होते हैं। हर किसी के लिए इन महंगे प्रोडक्ट्स को खरीदना बस की बात नहीं है। ऐसे में घरेलू नुस्खों को ही सही मात्रा में इस्तेमाल करें तो फर्क जरूर देखने को मिलेगा। त्वचा में कई जगह मसों की समस्या होती है, यह देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। कई बार ये ऐसी जगह पर हो जाते हैं जहां लोगों की नजर बार-बार जाती है, जिसकी वजह से लोग सहज नहीं रह पाते। ऐसे में इससे छुटकारा पाने के लिए आप चूने का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए चूना और घी को समान मात्रा में ले और दोनों को अच्छी तरह से मिला ले। अब इस पेस्ट को मसे वाली जगह पर लगाए। इस प्रक्रिया को दो से तीन बार ट्राई करें, इससे मसे ठीक हो जाएंगे। गर्मियां शुरू हो गई है, ऐसे में pimple की समस्या भी अब हर वक्त देखने को मिलेगी। pimple की समस्या को ठीक करने के लिए लोग अपने अपने तरीके से इलाज करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि चूना लगाकर ये समस्या ठीक की जा सकती है? जी हाँ, इसके लिए आपको ज़्यादा चूना इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। बस एक चुटकी चूना ले और उसे नारियल तेल की मदद से पेस्ट बनाए। अब एक माचिस की तीली की मदद से सिर्फ pimple वाली जगह पर लगाए। आपको अधिक नहीं बल्कि एक बिंदी बराबर ही इस्तेमाल करना है। पाँच मिनट बाद इसे हटा दे, pimple पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। और इसी बात पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो और लाइक भी कर दो और जिसे pimple है उसे शेयर भी कर दो। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर आप घर पर फेस पैक तैयार कर रहे हैं तो उसमें एक चुटकी चूने का इस्तेमाल करें। इसके बाद फेस पर अप्लाई करें। दस मिनट बाद पानी की मदद से साफ कर ले। हालांकि जब इसे धोने जाए तो हाथों को रब करते हुए फेस पैक को हटाए। एक दो बार इसे लगा कर देखें। अगर आपके चेहरे पर फर्क नजर आए तो अपने skincare रूटीन में इसे शामिल कर सकते हैं। वहीं फेस पैक लगाने के बाद किसी गर्मी वाली जगह या फिर धूप में ना निकले। अगर निकले तो भी एक या दो घंटे बाद निकले। चूना इस्तेमाल करते वक्त ध्यान रखें ये बातें। त्वचा के लिए चूना इस्तेमाल कर रहे हैं तो केमिकल युक्त के बजाय खाने वाले चूने का इस्तेमाल करें। पान की दुकान पर ये आपको आसानी से मिल जाएगा। वहीं इसे इस्तेमाल करते वक्त मात्रा का खास ख्याल रखें। जरूरत से ज़्यादा इस्तेमाल आपकी त्वचा को नुकसान पहुंचा सकता है, इसीलिए जितनी ज़रूरत हो उतना ही यूज़ करें। वहीं अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो इसे लगाने के बाद किसी भी तरह का रिएक्शन हो तो इसे तुरंत हटा ले। यही थी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना कि चूने का इस्तेमाल करके कैसे हम अपनी स्किन को निखार सकते हैं, पिंपल्स, चेहरे पर ग्लो और मसे कैसे हटाए, ये चीज़ों के बारे में हमने जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy.